समकालीन हिंदी कथा जगत में डॉक्टर मनोज मोक्षेंद्र एक जाना माना प्रतिष्ठित नाम है। उनकी कहानियाँ सभी शीर्ष पत्रिकाओं, वेबसाइट्स और ई पत्रिकाओं में प्रकाशित होती रहती हैं। वे भारतीय संसद में उच्च पद पर पदासीन हैं। प्रस्तुत है उनकी कहानी धर्मचक्र राजचक्र। मेरी जुबानी, मैं हूँ सीमा सिंह। बदलाव के बयार में सारा गांव बह गया। लोग बाग ही नहीं, कच्चे पक्के घर, घास फूस के झोपड़े, पेड़ पल्लों, खेत खलिहान आदि सभी पर बौद्ध धर्म का ठप्पा लग गया। दरवाजे दरवाजे बुद्धम शरणम गच्छामि लिखा गया। बच्चों को छोड़ सभी ने मुड़ मुड़वाए, गेरुए लबादे पहने। यहाँ तक कि अंबेडकर की आदमकद प्रतिमा को भी बाकायदा गेरुआ वस्त्र पहनाकर बुद्ध बाबा बनाया गया। इस बौद्धिकरण के खुमार में गांव वालों ने मध्यम मार्ग पर चलकर असीम शांति का अनुभव किया। उन्हें हिंदुओं की सड़ी गली संस्कृति से तौबा कर बेहद सुकून मिला। दीर्घकालीन शोषण से निजात मिला। छुआछूत और ऊंच नीच की घिनौनी परंपरा से छुटकारा मिला। भेदभाव मिटा, जातीय संकीर्णता दूर हुई। बेशक सारा गांव अंबेडकर गांव निर्मल हो गया। बौद्ध धर्म में स्नान कर तरोताज़ा हो गया। इस सामूहिक धर्म परिवर्तन के कुछ महीनों बाद तक वे बौद्ध गुरुओं और बौद्ध भिक्षुओं की तरह आचरण करते, परस्पर उनके उपदेश सुनते सुनाते रहते, क्योंकि स्वामी जी अपने दल बल समेत जाते जाते उन्हें बता गए थे कि तुम लोग मन कर्म वचन से बौद्ध धर्म धारण करना। इसलिए जब बिरजू बाप भी बना तो बड़े विधि विधान और नेम धर्म से। इस मौके पर अपने परिजनों और गांव वालों को सुअर के मांस की दावत देते हुए उसने हाथ जोड़कर कहा, अब आप जने बुद्ध बाबा का सुमिरन करके ई हमार भोज जीमिए। तब सभी अहिंसा परमो धर्मा हुंकारते हुए भोज चावने लगे, भरके में ठर्रा उड़ेलने लगे। हलदेव सत्यार्थी दांत पीस रहे थे, क्योंकि ये सब कुछ उनकी नाक के नीचे घटित हो रहा था, जो उन्हें बिल्कुल नागवार गुजर रहा था। अभी उन्हें विधायक बनने जुम्मे जुम्मे तीन ही साल तो हुए हैं। गांव वालों ने उन्हें चुनाव जिताने में क्या क्या नहीं किया था। ये भी परवाह नहीं की कि उन्हें एक सवर्ण पार्टी से टिकट मिला है। बस मन में एक धुन था कि वे हल्कू भैया को ताज पहनाने के लिए आकाश पाताल एक कर देंगे। लेकिन ये क्या, हलदेव सत्यार्थी गिरगिट सरीखा रंग बदलने लगे। वो ज़्यादातर समय तो लखनऊ में गुजारते। जब अंबेडकर गांव आते तो मुलाकातियों से सिर दर्द का बहाना बनाकर अपने आराम गाह में दुबके रहते।
यूँ तो चार पाँच महीने तक सब ठीक ठाक चलता रहा। महीने में गांव का दो तीन चक्कर तो लगा ही जाते। आते ही कहते कि शहरी रौनक में उनका एकदम जी नहीं लगता है। वो सभी के साथ उठते बैठते, साथ साथ खैनी मीसते खाते, किसी भी परिचित के घर जाकर लिट्टी चोखा खाते, अपने लंगोटिया यारों का अंगोछा खरहरी ज़मीन पर बिछाकर और एक दूसरे को टेक कर सूरज के ढलने तक बतियाते रहते कि चंद सालों में ही अपने गांव का नक्शा बदल देंगे, कि हमारे गांव का धधकता लिलार देखकर बड़े बड़े सनातनी बाभन भी इसको चमरौटी कहने से बाज आएंगे, कि हमारे गांव की कीरत दूर दूर फैलेगी, आदि आदि। तब बिरजू का सीना गुरूर से चौड़ा हो जाता और वह एकदम से चिल्लपों करने लगता, हल्कू भैया देख लेना, हम मिलजुल कर अपने जीवट और मेहनत से अपन गांव में सरग उतार लाएंगे। पता नहीं क्या सोचकर हलदेव सत्यार्थी ने गांव वालों की महत्वाकांक्षाओं को इस तरह एड़ लगाई कि वो फुर्र फुर्र उड़कर आसमान छूने लगी। वो उन्हें दिवा स्वप्न दिखाकर उनकी इच्छाओं को पंख लगा देते। ऐसे में खासकर नौजवान बढ़ चढ़कर बातें करने लगते, गांव के बाहर छाती तान कर घूमते, दूसरे गांव के बड़े लोग भी उन्हें देख कतरा जाते। विधायक के गांव के लौंडों से लफड़ा कौन मोल ले। हल्कू पासवान अब कोई मामूली आदमी नहीं रहा, बड़ा आदमी बन गया है। नाम बदलकर हलदेव सत्यार्थी बन गया है। टुटपुंजिया नेता नहीं, राजनेता बन गया है। कितने बाबू साहब भी उसकी पैलगी करने से नहीं चूकते। जब यशस्वी सत्यार्थी पर कुबेर की दया दृष्टि पड़ी तो उनके तेवर बदलने लगे। आदमी के स्वभाव को समय नहीं बदलता, उसकी उपलब्धियां उसे बदलने लगती हैं। जिस बूढ़े बौने का कद अचानक बढ़ने लगे उसे सारी दुनिया ही ठिगनी दिखती है। उन्होंने गांव में अपने झोपड़ मकान के स्थान पर ऐसी कोठी खड़ी की कि इसकी चर्चा से दूर दराज के हवेली नुमा मकानों की आंखें भी चौंधिया गईं। कोठी के परिसर में पक्का तालाब खुदवाया और तालाब के चारों ओर रंग बिरंगे फूल पौधे लगवाए ताकि वो जल क्रीड़ा करके सीधे फूलों से रूबरू हो सकें। फिर कोठी की रौनक में चार चांद लगाने की गरज से अपनी हैसियत के मुताबिक एक चमचमाती कार खरीदी। प्रवेश द्वार पर पहाड़ी संतरी तैनात किया। कोठी से मुख्य मार्ग तक पक्का रास्ता बनवाया ताकि उनकी गाड़ी उबड़ खाबड़ रास्ते से चलते हुए हिचकोले न खाए। एक दिन जब वो टेलीफोन पर मुख्यमंत्री जी से गुफ्तगू कर रहे थे तो उन्हें एक बैग एहसास हुआ कि वो बहुत बड़े हो गए हैं। सो उन्हें आम आदमी और ख़ासकर अपने वाहियात गांव वालों से एक मुनासिब दूरी बनाकर रखनी चाहिए।
वो गंभीरता से आत्ममंथन करने लगे और बड़ा बनने की कवायद में उन्होंने पहले गंवई बच्चों की उपेक्षा की, फिर अपने दोस्तों की और उसके बाद बुजुर्गों की। गांव वालों को ये बात बेहद अखर गई थी कि हल्कू भैया ने एमएलए बनते ही अपना नाम बदलकर हलदेव सत्यार्थी क्यों रख लिया। लेकिन जब वो कुछ समय बाद गांव वालों से मुंह चुराने लगे तो सभी भांप गए कि कुछ दाल में काला जरूर है। बिरजू ने मनी मन कहा, हमारी ही बिरादरी का मनई हम ही से भेदभाव करता है, हमारे बच्चों की हिकारत करता है, बड़े बुजुर्गों से कतरा कर उनकी तौहीन करता है। साला देश का नेता बनते ही आसमान में उड़ने लगा। हमसे ऐसे परहेज करता है जैसे कि वो बाभन हो और हम लोग चमार। चुनांचे सत्यार्थी जी को जो बात सबसे बेहूदी लगी थी वो थी गांव वालों का सामूहिक बौद्धिकरण। दूसरे, जो आदमी आंखों की किरकिरी बना हुआ था वो था बिरजू, जो गेरुआ लबादा पहन मूड़ मुड़ाकर खांटी बौद्ध बनने की नौटंकी कर रहा था और लोकप्रियता में उन्हें खुल्लम खुल्ला चुनौती दे रहा था। उन्हें इस बात का बड़ा कोफ्त हो रहा था कि बिरजू ने गांव वालों के सामूहिक बौद्धिकरण में शत प्रतिशत सफलता हासिल करके गांव की पॉलिटिक्स में बाजी मार ली है। इसलिए सियासी उसूलों के मुताबिक रास्ते के ऐसे कांटे को दरकिनार करना ही फ़ायदेमंद होगा, क्योंकि छोटे लोगों में सामाजिक जागरूकता शीघ्र ही राजनीतिक जागरूकता में तब्दील हो जाती है। अतः उनकी बिरजू से व्यक्तिगत स्पर्धा ही उनकी बौद्ध धर्म के प्रति नफरत की इकलौती वजह बनी। हलदेव के व्यक्तित्व में एक भारी बदलाव ये आया था कि वो स्वर्गीय धनी राम मिसिर की मुक्त कंठ से प्रशंसा करने लगे थे। वो मन ही मन मान चुके थे कि मिसिर जी के ही अदम्य संघर्ष के बदौलत मुसहरों का एक मामूली सा टोला अंबेडकर गांव में परिणत हुआ और नीच जाति के उपेक्षित लोग सामाजिक स्वीकृति और सम्मान के पात्र बने। बेशक गांव वालों द्वारा ऐसे आदर्शवादी व्यक्ति की सब परिवार जलाकर हत्या किया जाना बड़ी शर्मनाक घटना थी। उनके घर को हवनकुंड बनाने में बच्चे बूढ़े सभी ने योगदान किया था। अर्धरात्रि तक सभी ने नाच नचाकर संवेत अरे ओ बुड़भक बभना, अरे ओ बुड़भक बभना गाया था। सभी ने ठर्रा चढ़ाया था, मूस भून भून कर खाया था। उस वक्त हल्कू तो नासमझ लौंडा था, उस उम्र में होश कहाँ रहता है, बस जोश ही जोश रहता है। उस पर तो सिर्फ माहौल में छा जाने का जुनून सवार था। बेशक अगर बड़े बुजुर्गों ने कोई ऐतराज़ या रोक टोक किया होता तो मिसिर परिवार अग्नि की खुराक कभी नहीं बनता।
हलदेव सत्यार्थी स्वर्गीय धनी राम मिसिर के भक्त बन गए। जब वो गांव में होते तो तड़के विधिवत नहा धोकर मिसिर जी के शहीद स्मारक में उपस्थित होते। मिसिर जी की आदमकद प्रतिमा पर माला फूल चढ़ाते और कम से कम 20 मिनट तक आंखें मूंद कर प्रार्थना करते। वापस लौटने से पहले वहां तैनात गार्ड को हिदायत देते कि पंडित जी की मूरत को झाड़ पोंछ कर साफ रखना, कि फूल पौधों को सुबह शाम पानी देते रहना, कि गांव के लहेड़े लौंडों को पार्क में फटकने मत देना, वगैरह वगैरह। लोग सत्यार्थी जी के पाखंड को देखकर हैरान रहने लगे कि उनकी बिरादरी का एक गंवई छोरा जब बड़ा होकर खुशकिस्मती से नेता और विधायक बनेगा तो वो ब्राह्मणों का पिट्ठू बन जाएगा। लेकिन कोई उनसे शिकायत करने की हिम्मत नहीं जुटा सका। एक दिन तो गांव वालों की जुबान पर लगा ताला एक बैग खुल गया, जबकि उन्होंने अखबार में ये खबर पढ़ी कि सत्यार्थी जी का राजधानी में सहजा पांडे नामक किसी लड़की के साथ प्रेम प्रपंच चल रहा है। उस समय सत्यार्थी जी विधानसभा अधिवेशन में व्यस्त चल रहे थे। उन्हें नीचा दिखाने का एक बढ़िया मुद्दा बिरजू के हाथ लगा। वो चट पंचायत बैठाकर सत्यार्थी जी को कटघरे में खड़ा करने का तिकड़म भिड़ाने लगा। उसने ग्राम प्रधान लखई बाबा के खूब कान भरे और भिक्खू चच्चा की जी भर चंपी मालिश की। फिर भूतपूर्व विधायक धनेसर पासवान के गांव जाकर उन्हें उनके भांजे यानी हलदेव सत्यार्थी के खिलाफ बरगलाने में अपनी सारी शक्ति लगा दी। जैसे जैसे बिरजू धनेसर का कान पकाने में सफल होता गया, वैसे वैसे वो गरम से गरम होते गए। जब वो एकदम आग बबूला हो गए तो बिरजू आश्वस्त होकर और उन्हें पंचायत में हाजिर होने की कसम खिलाकर चैन की नींद सोने चला गया। धनेसर बिस्तर पर लेटे लेटे गुस्से से पागल हुए जा रहे थे। उन्होंने अपने भांजे यानी हलदेव सत्यार्थी की शादी अपने दूर के रिश्ते की एक लड़की मीना से कराई थी। ऐसी सुलक्षणा लड़की पूरे मुसहर समाज में नहीं मिलने वाली थी। हाई स्कूल पास थी और फर्राटेदार बोलती थी। अंग्रेजी के शब्द भी पिटर पिटर चुभलाती थी, जैसे कि खीर में काजू पिस्ता बादाम। हलदेव की माई परबतिया तो मीना की काबिलियत और चिकनी चुपड़ी सूरत देखते ही उस पर लट्टू हो गई थी। उसने तो हल्कू की हाँ पूछे बगैर ही इस प्रस्ताव पर हामी भर दी थी। यो भी परबतिया अपने बेटे के ब्याह को लेकर चिंता में घुल घुल कर चिचुकती जा रही थी। हल्कू के यार दोस्त उसके कान भर जाते थे कि हल्कू दूसरे गांवों के ब्राह्मण कायस्थ और ठाकुर की लौंडियों के पीछे मंडराता फिरता है। कॉलेज के गेट पर अपना अड्डा जमाए रहता है और आने जाने वाली सुघड़ छोरियों पर इश्क के डोरे डालता रहता है। ऐसे में परबतिया के भाई धनेसर ने मीना का प्रस्ताव लाकर उस पर बड़ा भारी उपकार किया था।
आखिर विधवा औरत का सहारा तो उसका सगा भाई ही होगा। उसने अपने मनचले बेटे से कोई उल्टा सीधा होने से पहले ही उसके पैर में बेड़ी डाल दी। ब्याह के दिन तक हल्कू शादी करने से नानुकर करता रहा, लेकिन बड़े बुजुर्गों के हट के आगे उसकी एक ना चली। ब्याह के बाद हल्कू ने धनेसर मामा से जो मुंह फुलाया वो अंततोगत्वा दुश्मनी में तब्दील हो गया। भांजा अपने ही मामा की खिलाफत करने लगा। शुरू शुरू में धनेसर उसे अनाड़ी लौंडा समझकर समझाता बुझाता रहा कि अपने मामा से खुंदक मोल लेकर उसका नुकसान ही होगा। आखिर में उसे अपने मामा के नक्शे कदम पर चलकर ही राजधानी की राह पकड़नी होगी। हल्कू तो उसी दिन से पॉलिटिक्स खेलने लगा था जिस दिन उसने धनीराम मिसिर को सपरिवार अग्निदेव की बलि चढ़ाकर गांव वालों से अपनी पीठ थपथपवाई थी। लोग कितने खुश थे कि हल्कू ने उनके पुश्तैनी दुश्मन अर्थात ब्राह्मण जाति के एक समूचे खानदान को खाक में मिलाकर उनके अहम को पोषित किया था। उनकी निगाहों में हल्कू एक जादू की तरह चढ़ गया था। उसके बाद से हल्कू ने अपनी औकात को भुनाना शुरू किया। स्थानीय नेतागिरी से उसे क्या हासिल होने वाला था। उसने अपने ही मामा विधायक धनेसर को खुलेआम ललकारना शुरू किया। इधर दरमियान समय अपनी स्वाभाविक गति से कुछ अधिक तेज भाग रहा था। इधर हलदेव और धनेसर के बीच शीत युद्ध चल रहा था, उधर विधानसभा चुनाव सिर पर मंडराने लगा। तब दोनों में पारिवारिक दुराव राजनीतिक द्वंद्व के रूप में मुखर हुआ। धनेसर को दलित मोर्चे से चुनाव लड़ने का टिकट मिला, जबकि राजनीतिक कैरियर की शुरुआत करने वाले हलदेव को सवर्ण पार्टी से टिकट मिला। हलदेव अपने ही मामा के खिलाफ ताल ठोंक कर भिड़ गए। गांव वाले आश्चर्य में डूब गए, पर हलदेव ने उनकी आंखों पर सम्मोहिनी का पर्दा डाल दिया। दरवाजे दरवाजे जाकर उनसे ये कहा कि हमारा मकसद तो हुकूमत में हिस्सेदारी करना है, जब हमें पावर मिलेगा तो हम समूचे देश तक का अम्बेडकीकरण करने से नहीं हिचकेंगे। जो लुच्चे लफंगे नेता पार्कों और सड़कों का अम्बेडकीकरण करके ही फूले नहीं समा रहे हैं, उन्हें भी हम दिन में तारे दिखा देंगे। गांव वाले उसकी बातों पर अंधा विश्वास करके उसे चुनाव जिताने के लिए कमर कसकर भूखे प्यासे जुट गए। दूर दराज के दियरों में जा जाकर लोगों से निष्ठा व ईमानदारी से हल्कू भैया के लिए वोट मांगे। फलस्वरूप उनकी मेहनत रंग लाई। लगातार तीन तीन बार विधायक चुने गए धनेसर पासवान चारों खाना चित्त हो गए। उन्होंने अपने ही भांजे से ऐसी शिकस्त खाई कि उनकी जमानत जब्त हो गई। हल्कू की जीत की खुशी में गांव वालों ने बिना होली के रंग खेले और बिना दिवाली के अपने घरों में दिए जलाए।
गांव वाले हलदेव सत्यार्थी के लिए की गई अपनी मेहनत मशक्क़त को कैसे भूलते। वे सोच सोच कर उबाल खा रहे थे कि जिस शख्स के लिए उन्होंने इतना कुछ किया, उसने ही उनकी ख्वाहिशों का गला घोंट दिया। हल्कू तो रंग बदलने में गिरगिट से भी ज़्यादा माहिर निकला। हलदेव सत्यार्थी के खिलाफ पंचायत बैठी गई। गांव के रिवाज के मुताबिक आदमी कितना ही बड़ा हो, अगर उसने अपराध किया है तो उसे पंचायत में उपस्थित होकर न केवल पंचों की बात सुननी होगी, बल्कि सरपंच के फैसले को पूरा सम्मान भी देना होगा। हलदेव ने गांव वालों की निगाह में संगीन जुर्म किया था। एक ब्याहता के रहते हुए एक दूसरी औरत और वो भी कुजात औरत से नाजायज़ संबंध बनाए थे। बिरजू ने भरी भीड़ में हलदेव पर दोषारोपण किया, मीना की तरफदारी की, जिसने अपने मर्द की बेवफाई पर छाती पीट पीट कर सिर पर आसमान उठा लिया। हलदेव के साथ आइंदा जिंदगी न गुजारने के लिए चिल्ला चिल्ला कर अपने पुरखों की कसम खाने लगी। पंचों द्वारा गर्म जोशी से किए गए जिरह और पूछताछ में सत्यार्थी जी को जोरदार पटकनी मिली। जब तमाम सबूतों और गवाहों के मद्देनज़र उन्हें सहजा पांडे के साथ अपने संबंध स्वीकारने पड़े, तब माहौल में खुशी की लहर फैल गई। सरपंच भिक्खू पासवान ने अपना फैसला नंबरवार सुनाया। नंबर एक, हलदेव वल्द खुरपन पासवान ने एक लुगाई के रहते दूसरी मेहरारू से टाँका बिढ़ाया है, मतलब हमारे समाज के खिलाफ संगीन जुर्म किया है। नंबर दो, उसकी लुगाई खुद उसके संग जिंदगी बसर करने से मना करत है, सो उसको त्याजने के बाद भी हलदेव ओके खाना खर्चा देगा। ये हमारे कुटुंब का रिवाज है। नंबर तीन, हलदेव ने कुजात में इशक लड़ाकर हमारे जात का इंसल्ट किया है। अगर ऊ कुजात की मऊगी से ब्याह रचाएगा ता हम ओके अपने समाज में हिलने मिलने नहीं देंगे। नंबर चार, हलदेव को अपनी दूसरी मऊगी को दिन में गांव में लाने का परमिशन नहीं होगा, इससे हमारे छोरों पर खराब प्रभाव पड़ेगा। शो वो अपनी मेहरारू को रात को लाएगा और रात को ही कहीं बाहर ले जाएगा। जब पंचों ने सरपंच का फैसला स्वीकार कर लिया तो भीड़ ने भी खुशी से चीत्कार कर हलदेव को दी गई सज़ा पर अपनी सहमति दी। उसके बाद हलदेव और मीना में वैवाहिक संबंध तोड़ने की रस्म अदा की गई। राग भुरभुरा का एक व्रत बनाया गया और हलदेव और मीना को आमने सामने खड़ा करवाया गया। उनसे एक पुरानी धोती के दोनों छोर पकड़वा कर खिंचवाया गया। जब धोती दो फांक में हो गई तो मीना ने एक बंधी पोटली में सिंदूरदानी और कांच की चूड़ियाँ हलदेव के सुपुर्द किया। तत्पश्चात उनमें विवाह विच्छेद लागू हो गया।
गांव वालों के सामने जलील होकर हलदेव सत्यार्थी ने सारी रात गुस्से में दांत किटकिटाकर और दीवारों से बड़बड़ाकर गुजारी। प्रतिशोध में उनके बाजू फड़कते रहे, मुट्ठियां बंधी रहीं। रतौंधी से ग्रस्त उनकी माँ परबतिया ने उनके हाथ पैर टटोल टटोल कर ढांढस बधाया। वो कर भी क्या सकती थी। जब मीना ने ही उसके बेटे के साथ रहने से इनकार कर दिया तो अपने नालायक बेटे को डांट फटकार कर उसका जीना और भी दूभर तो नहीं करेगी। आखिर उसका बेटा बड़ा आदमी बन गया है, अफसरों का अफसर बन गया है। बड़े बड़े हाकिम आकर उसे सलूट मारते हैं। शायद बड़े आदमी ऐसे ही औरत बदलते हैं। वो अंतर्द्वंद से विचलित थी, पर अब उसे अपने बेटे के दुर्गुणों से भी प्यार हो गया है। उसने ही तो उसे एक बड़े आदमी की माँ होने का गौरव प्रदान किया है। गांव में बस एक ही घर हिंदू का रह गया था, विधायक सत्यार्थी जी का। शेष सभी घर बौद्ध बन गए थे। गांव वालों को मिस्र पार्क में शहीद धनी राम की प्रतिमा से भी गुरेज था। जब भी चार जने इकट्ठे होते तो इन दो विषयों पर चर्चा छिड़ जाती। बिरजू तो एकदम से फट पड़ता। जब अंबेडकर बाबा अपनी महार जाति से तौबा करके बुद्ध बाबा बन गए थे तो ई हरामी हलदेवा को बुद्ध बाबा बनने में क्यों ऐतराज़ है? सबको उसकी बात जायज़ लगती। वे सिर हिलाते और हाँ में हाँ मिलाते। लेकिन जब कोई शरारती लौंडा हलदेव को मिसिर भगत कहकर बिरजू को छेड़ देता तो गुस्से में काफूर हो जाता। अगर आज मिसिरवा जिंदा होता तो उसका सिर मुड़ाकर पहले ददरी मेला में मरकटहा गधा पे घुमाते, फिर तबीयत से उसे बुद्ध बाबा बनाते। एक दिन बिरजू के दिमाग में शैतान बैठ गया, चलो मिसिर की मूर्ति को गेरुआ लबादा पहना के उसको बुद्ध बाबा बनाने का डरामा खेलें। हलदेवा पिनपिना के लाल पीला हो जाएगा, बड़ा मज़ा आएगा। देखें वो ससुरा क्या करता है। वहाँ मौजूद बुजुर्गों में लल्लन ने उसे तत्काल घुड़का, बड़ा बुरा नतीजा भोगना पड़ेगा, सत्यार्थी विधायक के गुंडे तो है जिंदा कब्र में गाड़ देंगे। दीवान और थानेदार उसके सामने लट्टू सरीखा नाचते हैं। पर ढीठ बिरजू कहाँ मानने वाला था। उसने अपने कुछ चेले चपाड़ों की मदद से अपनी योजना को रातों रात अमली जामा पहनाया। सुबह हंगामा खड़ा हो गया। सत्यार्थी जी के लिए घटना चुनौतीपूर्ण थी। उन्होंने पुलिस को फौरन इत्तला किया। पुलिस ने आते ही पार्क को घेर लिया और संतरी को एक झाड़ी में से बरामद किया। जब उसके बंधे हाथ पैर खोले गए और ठूंसे हुए कपड़े मुंह से निकाले गए तो उसने रात को पार्क में आए उपद्रवियों को नकाबपोश बताकर अपना पिंड छुड़ाया। बिरजू की जान से मारे जाने की धमकी के चलते ही उसने झूठ बोला था। पुलिस को किसी ठोस सबूत के अभाव में कोई धरपकड़ किए बगैर वापस लौटना पड़ा। हलदेव मुंह ताकते रह गए। हाथ मलने के सिवाय कोई और चारा भी नहीं था, लिहाजा उनकी विधायकी को बड़ी शर्मिंदगी झेलनी पड़ी।
विधायक हलदेव सत्यार्थी की दशा कमोबेश मिसिरजी जैसी हो रही थी। गांव के पैदाइशी मुसहर होकर भी उन्हें मुसहर समाज से अलग समझा जाता था। जब वो सहजा पांडे को बतौर बीवी अपनी कोठी में रखने लगे तो गांव वाले उनसे और भी कुढ़ने लगे। वे लुक छिप कर उनके खिलाफ पंचायतबाजी करते। बिरजू तो उन्हें हमेशा पंचायत में घसीटने के फिराक में रहता, लेकिन वो इस बात से एकदम गाफिल था कि वो खुद एक बड़े लफड़े में फंसने जा रहा है। उस दिन सूरज अंगारा होकर सिर पर दनादन धूप का हथौड़ा चला रहा था। यकायक एक पुलिस की जीप धड़धड़ाती हुई गांव में दाखिल होकर बिरजू की मड़ई के ठीक सामने धाएं से आकर रुकी। गांव वालों को बड़ा अचंभा हुआ कि बिरजू को बलात्कार के मामले में गिरफ्तार कर लिया गया है। किसी को अपने कानों पर विश्वास नहीं हुआ, जबकि उन्होंने ये सुना कि बिरजू ने बमरौली गांव की मधु मिश्रा का बलात्कार तब किया जबकि वो सांस ढले शौच के लिए जा रही थी। लेकिन जब बिरजू के खिलाफ जुर्म साबित हो गया तब सभी उसे अपराधी मानने लगे। उसके रोने गाने पर भिक्खू ने तत्काल ताना कसा, सत्तर चूहा खाए के बिलरी चली हज करने। उसके माँ बाप ने किन किन हाकिमों के आगे अपनी नाक नहीं रगड़ी कि हमारे बुढ़भक बबुआ को जानबूझकर फंसाया गया है। लाचार होकर जब वे हलदेव जी के सामने जाकर उनके पैरों पर साष्टांग गिर पड़े तो उन्होंने हंसकर कहा, मामला हाथ से निकल गया है, बहुत देर हो गई है, अब हम कुछ नहीं कर सकते। सत्यार्थी जी मन ही मन बाग बाग हो रहे थे, क्योंकि पंचायत में उनकी पगड़ी उतारने वाला बिरजू जेल की हवा खा रहा था। अगर उसे ये अंजाम पता होता तो वो उनसे कतई झगड़ा मोल नहीं लेता। अपने सगे मामा तक को तो उन्होंने बख्शा नहीं। बड़ी पहुंच वाले एमएलए थे, फिर बिरजू किस खेत की मूली है? बिरजू के खुराफाती दोस्तों को उसकी गैर मौजूदगी बेहद नागवार लग रही थी। उनका मानना था कि चाहे कुछ भी हो, बिरजू किसी लौंडिया का बलात्कार नहीं कर सकता। उसे लौंडियों के चक्कर में पड़ते कभी नहीं देखा गया। लौंडियाबाज तो हल्कू था। अपने लड़कपन में उसने क्या क्या गुल नहीं खिलाए थे, तभी तो उसका जबरन ब्याह कराया गया था। इसलिए ये बात तो बिल्कुल साफ है कि बिरजू को फंसाया गया है और फंसाने वाला कोई और नहीं, खुद विधायक जी हैं। जब ये बात गांव के बुजुर्गों के कान में पड़ी तब वे सच्चाई की तह में जाने के लिए बेचैन हो उठे। एक दिन उनके शुबहा पर सच का ठप्पा तब लगा जबकि कुछ गांव वालों ने बमरौली गांव की मधु मिश्रा को तहसील में सत्यार्थी जी के साथ बिहस बिहस कर अंतरंग बातों में मशगूल देखा। उसके बाद सभी की जुबान पर बस यही प्रश्न था, क्या दोनों ने साठगांठ कर बिरजू के खिलाफ कोई साजिश रची थी? क्या फर्जी केस में फंसाकर बिरजू को जेल की चक्की पीसने के लिए मजबूर किया गया है?
सत्यार्थी जी के खिलाफ बगावत का बयार बहने लगा। बुजुर्गों ने विचार विमर्श करके ये फैसला किया कि सत्यार्थी जी को फिर पंचायत के कटघरे में खड़ा किया जाए। सारा गांव उन पर नज़र रखने लगा कि वो उनके रस्मों रिवाज के खिलाफ कुछ अनाप शनाप करें और फिर उनके सिर नाजायज़ हरकत करने का दोष मढ़ा जाए। अब तक उनकी जान इसलिए बख्शी गई थी क्योंकि वो उन्हीं की मिट्टी में पले बढ़े थे, लेकिन वो भी बड़े फूंक फूंक कर कदम रख रहे थे। उन्हें गांव वालों की नाराज़गी का पूरा एहसास था। जब से उन्होंने मीना का परित्याग किया था, तब से वो पंचायती फैसले के एक एक लफ्ज़ पर अमल कर रहे थे। गांव में रहकर भी घूमने फिरने से परहेज कर रहे थे। घरेलू नौकर शिवा सिंह तक को हिदायत दे रखी थी कि वो साग सब्जी की खरीदारी भी गांव की दुकान से ना करे। ये सब कोई चूक होने से बचने के लिए किया जा रहा था। यूँ भी वो गांव वालों से सख्ती से नहीं निपटना चाहते थे, क्योंकि एक तो वे संगठित थे, दूसरे वो अगले चुनाव के मद्देनज़र अलोकप्रिय होने के भय से सहमे हुए थे। निसंदेह अगला चुनाव आसन्न था, पर होनी को कैसे टाला जा सकता है। एक शाम गांव में दाखिल होते समय उनकी कार के ब्रेक फेल हो गए और सामने पार्क को रौंदते हुए अंबेडकर की प्रतिमा से जा टकराई। सत्यार्थी जी ने ड्राइवर की चेतावनी मिलते ही कूदकर अपनी जान बचा ली और ड्राइवर ने भी समय रहते छलांग लगा ली, लेकिन कार की भीषण टक्कर से प्रतिमा चूर चूर होकर धराशायी हो गई। लल्लन ने सबसे पहले घटनास्थल पर आकर तानाजनी की। बाभन की मेहरारू ब्याह के हरामजादे पर बाभन होने का झक सवार हो गया है। उसने चिल्ला चिल्ला कर गांव को सिर पर उठा लिया। लोग बाग धमाकेदार टक्कर के बाद छाए घुप सन्नाटे से आतंकित होकर वहां एकत्रित होने लगे। सत्यार्थी जी अपनी क्षतिग्रस्त कार के पास अपनी चोट सहलाते हुए अपराधी की भांति सिर झुकाए खड़े थे। जब कौतुक भीड़ आपस में घटना की जानकारी ले रही थी, तभी भिक्खू आगे आकर एकदम से चीखने लगा, तोड़ दिया, अंबेडकर बाबा की मूर्ति का कबाड़ा कर दिया, ई ससुरा बाभन का पिट्ठू बन गया है, बरहम हत्या करके ब्राह्मण की पूजा करते हैं, तुम सब जने जान लो इसने बदला लिया है, मिसिर को बुद्ध बाबा बनाने का बदला, ये अंबेडकर बाबा को मटियामेट करने का काम जानबूझकर किया है। अंबेडकर की अंधभक्त बन चुकी भीड़ गुस्से में पागल हो रही थी। ऐसा आवेश दूसरी बार देखा गया था। उस स्थान से कुछ ही दूर पर मिसिर जी का खपरैल मकान था, जो जातीय द्वेष के कारण अग्निदेव की खुराक बन गया था। उस वक्त हल्कू यानी वर्तमान सत्यार्थी जी उस जातीय उन्माद के पोषक थे, मुसहर समाज के हिमायती और सवर्णों के जानी दुश्मन थे।
लखई मुसहर ने दोनों हाथ उठाकर भिक्खू को शांत किया। सत्यार्थी ने अंबेडकर बाबा की मूर्ति को धूर में मिलाकर बहुत बुरा काम किया है। हम सब इसकी सजा देंगे। सत्यार्थी होंगे बहुत बड़े हाकिम, राजा होंगे, सरकार होंगे, गुंडे और पुलिस को नचाते होंगे, पर उन्हें हमारे पंचायत के सामने जवाब देना पड़ेगा। किसी को दखल नहीं करने देंगे। लल्लन गुर्रा कर जवान लौंडों को ललकारने लगे। अरे मुस्टंडों, देखत क्या हो, धर लो सत्यार्थी को, कहीं भागने न पाए। कल सुबेरे सुबेरे ई हरामखोर को पंचायत में तलब करो। सत्यार्थी जी उन्हें आंखें लाल कर डराते धमकाते रहे, कानून और सरकार की दुहाई देते रहे, पर लौंडों की दमदार बाहों में जकड़ कर बेबस हो गए। उन्हें धकिया कर घसीट कर उन्हीं की कोठी में कैद कर दिया गया। बाहर भीड़ मुस्तैद होकर चारों ओर चौकसी करने लगी। उनके निकास की नाकाबंदी कर दी गई। कुछ बदमाशों ने लल्लन के इशारे पर सत्यार्थी जी के टेलीफोन का कनेक्शन और बिजली की लाइट काट दी। उन्होंने जैसे ही पुलिस को बुलाने के लिए चोंगा कान से लगाया, वो समझ गए कि गंवार मुसहर कितने चालाक हो गए हैं। उन्होंने पसीना पोछा और नौकर को आवाज़ लगाई, शिवा पंखा चला और बल्ब जला। तो वह हाथ जोड़कर खड़ा हो गया। सरकार, इन लुच्चों ने बिजली का तार भी खींच के तोड़ दिया है। सत्यार्थी जी माथा पकड़कर बैठ गए। इतिहास स्वयं को दोहरा रहा था। नौ साल पहले उन्होंने धनी राम मिसिर को सपरिवार जलाने के पहले उनके ही घर में कैद कर दिया था। अब वही घटना उनके साथ भी घटित होने जा रही है। पर उन्होंने ये सोचकर राहत की सांस ली कि कुछ भी हो जाए, उनके अपने ही समुदाय के लोग उन्हें जिंदा नहीं जलाएंगे। अभी कल पंचायत के फैसले के बाद ही किसी नतीजे पर पहुंचा जा सकेगा। तब तक वो कोई रास्ता ढूंढ ही लेंगे। उन्होंने अपनी रोती हुई माँ को डांट लगाई, गांव वाले हमारी एक झांट तक नहीं उपाड़ सकते। और वो रात भर सहजा पांडे के साथ बिस्तरे में लेटे लेटे सोच विचार में डूबे रहे। दूसरे दिन सुबह की धूप की मिठास जल्दी गायब हो गई। आठ बजे ही धूप की तपिश से सिर चटकने लगा। पंचायत जाते हुए सत्यार्थी जी मुख्य रास्ते पर टकटकी लगाए हुए थे कि शायद कोई मुलाकाती संयोग से उनसे मिलने आ जाए और उनकी दुर्दशा के बारे में पुलिस को इत्तला कर गांव वालों की बर्बरता को सार्वजनिक कर दे। लेकिन उन्हें क्या मालूम था कि उनसे मिलने आने वाले हर आदमी को पहले ही रोककर ये कह दिया जाता था कि सत्यार्थी जी को अचानक लखनऊ जाना पड़ा, मुख्यमंत्री जी से ज़रूरी मीटिंग करने। साढ़े आठ बजे पंचायत लग गई। गांव की सारी भीड़ उमड़ पड़ी, केवल ये देखने सुनने के लिए कि उनके साथ दगा करने वाले के साथ कैसा सलूक किया जा रहा है, आस्तीन के सांप को कैसे कुचला जाता है। भीड़ कर्ण भेदी गुहार कर रही थी कि उनके देवता की प्रतिमा तोड़ने वाले को सख्त से सख्त सजा दी जाए।
लल्लन ने दर्पपूर्वक अपनी पगड़ी पर हाथ फेरते हुए कहा, अब आया है ऊंट पहाड़ के नीचे। इसने हमारे साथ धोखा पर धोखा किया है। पहले ये बाभनों की पार्टी से विधायक बना, हमने कुछ नहीं कहा। मिसिरवा के नाम से शहीद पार्क बनवाया, हम मुँह सिए बैठे रहे। मिसिर को देवता मान के पूजने लगा, हम कहे कि जाए दो, ये नादान बबुआ है। लेकिन जब अपनी मेहरारू को तज के बाभन की छोरी ब्याह लाया, तब हमारे सीने पर सांप लौटने लगा। तब भी हम कहे कि चलो ई लौंडे को हम ही जने जमाए हैं, इसको माफ़ी दे दो। लेकिन अब ये हरामखोर ने हमारे देवता को धूल चटाया है, इसलिए हम इसे नहीं बख्शेंगे। कोई मामूली सज़ा नहीं देंगे, सपोले को पोस कर अपने पैर कुल्हाड़ी नहीं मारेंगे, ये हमारे बस की बात नहीं है। भीड़ की बेतहाशा चिल्लाहट में लल्लन की आवाज़ डूब गई। हाँ हाँ, इसके जुर्म की सज़ा मौत है, इसे जिंदा जला दो, कुकुरों से नुचवा नुचवा के खिला दो, पत्थर से बांध के इनार में गिरा दो, पेड़ से लटकाकर फांसी दे दो, गीध चील और बाज से नोच नोच कर खिला दो। सत्यार्थी जी एक तो चिलचिलाती धूप से, दूसरे डर के मारे दोगुने बहने वाले पसीने से नहा रहे थे। नौजवान लौंडों से घिरे होने के कारण भागने की भी गुस्ताखी नहीं कर सकते थे। अब उन्हें न चाहते हुए भी मौत का नंग नाच देखना था। वैसे वो लगातार गिड़गिड़ाए जा रहे थे, दया की भीख मांगे जा रहे थे, पर सभी को उनके खस्ता हाल पर बड़ा मज़ा आ रहा था। तभी अचानक खामोशी फैल गई। ये क्या, सत्यार्थी जी सरपंच लखई के पैरों से चिपट कर घिघिया रहे थे। लखई ने आंख मार कर कहा, अच्छा तो अब मुजरिम भी कुछ कहना चाहे है, चलो उसकी बात भी सुन लो, उसकी आखिरी इच्छा पूरी कर दो। सत्यार्थी जी की आंखों में घड़ों आंसू आ गए। उनकी भर्राई आवाज़ में गजब का आकर्षण पैदा हो गया था। हाँ, हम अपना कसूर मानते हैं। हम गुमान में डूबकर अपने को भगवान मानने लगे थे, भूल गए थे कि हम भी मुसहर हैं। हम चाहे गंगा सागर नहाएं या काशी में भीख मांग के अपने पाप का प्रायश्चित करें, हम बाभन कभी नहीं बन सकते। मुसहर थे, मुसहर रहेंगे। सिर्फ बाभनी को ब्याहने से कोई बाभन नहीं हो जाता। अरे आप लोग ये क्यों नहीं समझते कि हमने एक बाभनी को मुसहर बना दिया, उसका धर्म भ्रष्ट कर दिया। रही बात धनी राम मिसिर के पूजा करने की, तो ये हमारा राजनीतिक पाखंड है जो आप नहीं समझेंगे। ई पाखंड करके ही हम मुख्यमंत्री और प्रधानमंत्री बनेंगे। इस खातिर हम कभी पंडित बनेंगे तो कभी चमार। हमारा धर्म राजनीति करना है, यही करके हम आपका भला कर सकेंगे।
भिक्खू ने बीच में ही जुबान पकड़ ली। लेकिन बिरजू को फर्जी केस में फंसा के और जेल में सड़ा के उसका क्या भला किया है? आप ये बात नहीं समझोगे चच्चा। बिरजू के केस में बभनाइन पर अत्याचार दिखा के और बलात्कारी के रूप में बिरजू को जेल पठा के हमने बाभनों की हमदर्दी बटोरी है। ये हमदर्दी को हम अगले चुनाव में भुनाएंगे। सत्यार्थी जी के आत्मविश्वास से पगे शब्द लोगों के दिल पर असर करने लगे। भिक्खू ने फिर टोका, लेकिन हमारी हमदर्दी तज के तुम कहीं के नहीं रहोगे। विधायक क्या, तुम ग्राम प्रधान भी नहीं बन पाओगे। सत्यार्थी जी को एहसास हुआ कि उनके विरोधी नरम हुए जा रहे हैं। वो भिक्खू का हाथ थाम कर खुशामद करने के मूड में आ गए। चच्चा, हम आपके हमदर्दी नहीं, आपका साथ लेके रहेंगे। क्या आप ये बूझते हैं कि हम कुजात हिंदू बन के आपके साथ रहेंगे? नहीं नहीं, हम भी बुद्ध बाबा बनेंगे, अंबेडकर बाबा का खांटी चेला बनेंगे। हम पूरी तैयारी करके आए हैं। सत्यार्थी जी के बौद्ध बनने की घोषणा से भीड़ में एकदम खलबली फैल गई। लोगों के मन में उनके लिए एक बैक मोह पैदा हो गया। सत्यार्थी जी ने पहली बार लोगों के चेहरे पर आंखें गड़ाकर देखा। वे विस्मयपूर्वक उनसे आकर्षित हुए जा रहे थे। उनका उत्साह दोगुना हो गया। उन्होंने आगे कहा, बिरजू हमारे सगे से भी सगा है। आप क्या समझते हैं कि ये खेल सिर्फ मधु मिश्रा और हमारे बीच खेला गया था? अरे नहीं नहीं, इस खेल में बिरजू भी शामिल था। आप लोग जाके उसी से पूछ लीजिए। अब देखिए बिरजू को हम कैसे चुटकी में जेल से छुड़ा के लाते हैं। वो साला हमारे स्टेट का कमान संभालेगा और हम सेंटर की लगाम थामेंगे। इस बार भिक्खू ने दोबारा प्रश्न नहीं किया। उसे सारी बात समझ में आने लगी थी। लल्लन ने कहा, अगर सत्यार्थी जी दो बात पूरा कर दें तो हम उन्हें माफ़ी दे के अपने समाज में वापस रख लेंगे। एक तो वो बुद्ध बाबा बन जाएं, दूसरे बिरजू को जेल से छुड़ा लाएं। ऐसा न करने पर फिर पंचायत बैठेगी और फिर से मुकदमा चलेगा। ये बात भी मालूम हो कि हम बड़ा सख्त फैसला देंगे। जब पंचायत उठी तो लोगों के मन से अपने सत्यार्थी जी के प्रति रोष धुल गया था। वे मन से उनकी प्रशंसा कर रहे थे। वे उन्हें तत्काल गले तो लगा नहीं सकते थे क्योंकि वे अभी अभी उनकी मौत मांग रहे थे। दोपहर तक अंबेडकर गांव का माहौल बदला बदला सा था। सहजा पांडे पर से पंचायत की पाबंदी उठा ली गई थी। वो पहली बार बाहर निकलकर गांव में चहलकदमी कर रही थीं। विधायक जी तो तत्काल लखनऊ रवाना हो गए थे, लेकिन सहजा पांडे अंबेडकर की दूसरी आदमकद प्रतिमा को यथास्थान प्रतिष्ठापित करने के बंदोबस्त में लगी हुई थी।
दूसरे दिन सत्यार्थी जी के गांव वापस लौटते ही लोग हैरत में डूब गए। उनके साथ सचमुच बिरजू था। सत्यार्थी जी राजनीतिक प्रभाव डालकर बिरजू को जेल से रिहा करा लाए थे। उस वक्त उन्होंने खुद बौद्ध धर्म स्वीकार कर गेरुआ लबादा पहन रखा था। सबसे आश्चर्यजनक बात यह थी कि सत्यार्थी जी मिसिर जी की प्रतिमा को अपने हाथों से बौद्ध पोशाक पहना रहे थे। मिसिर स्मारक के प्रवेश द्वार पर पत्थर पर यह सूचना खुदवा दी गई थी कि महान समाज सेवी श्री धनीराम मिसिर ने अपने अंतिम दिनों में बौद्ध धर्म स्वीकार कर लिया था। अभी आप सुन रहे थे गांवों की जातिगत और छल प्रपंचों से भरी राजनीतिक उठापटक भरी कहानी धर्मचक्र राजचक्र, जिसे लिखा था डॉक्टर मनोज मोक्षेंद्र जी ने। उम्मीद है ये रोचक लेकिन सत्य को उजागर करती हुई कहानी आपको ज़रूर पसंद आई होगी। ऐसी ही उत्कृष्ट कहानियाँ सुनने के लिए कृपया मेरे चैनल्स को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और शेयर करें। बहुत बहुत धन्यवाद।